इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है। इस दवा का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है। इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उपयोग करते हैं तो हम किसी भी दुष्प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं हैं। एसिट्रोम दो टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के अनुसार लिया जाना चाहिए। आप इसे खाने के साथ या बिना खाना खाए ले सकते हैं, लेकिन हर रोज इसे एक निश्चित समय पर लेना अधिक असरदार हो सकता है। डॉक्टर से बात किए बिना इस दवा को अचानक से बंद नहीं किया जाना चाहिए। अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको इस दवा को नियमित रूप से लेना चाहिए, भले ही आप ठीक महसूस करें। यह भविष्य के नुकसान को रोक रहा है। इस दवा के इस्तेमाल से ब्लीडिंग का खतरा बढ़ सकता है। यदि आप अपनी उल्टी, पेशाब या मल में पिन पॉइंट रैश या खून देखते हैं तो अपने डॉक्टर को तुरंत बताएँ। यदि आप किसी सर्जरी या दांत का इलाज कराने जा रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से परामर्श के बाद कुछ समय के लिए इस दवा को बंद करने की आवश्यकता हो सकती है। इसे लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर से संबंधित कोई बीमारी है तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए। इसके अलावा अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं और आप नियमित रूप से जो दवा ले रही है, उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी अपने डॉक्टर को बताएँ। एसिट्रोम टैबलेट के लाभ खून के थक्के बनना का इलाज और रोकथाम। एसिट्रोम दो टैबलेट एक प्रकार की दवा है जिसे एंटीकोगुलेंट के रूप में जाना जाता है। Although it does not dissolve blood clots, it can prevent them from getting bigger so your body can dissolve them over time. यह दवा नए को बनने से रोकने का भी काम करती है। यह दवा शरीर में मौजूद ब्लड क्लॉटिंग का कारण बनने वाले पदार्थ को ब्लॉक करने का काम करती है। यह आपके शरीर में रक्त का मुक्त प्रवाह बनाए रखता है और रक्त वाहिका के भीतर क्लॉट बनने की संभावनाओं को कम कर देता है। यह स्ट्रोक, आपके फेफड़ों, पल्मोनरी एम्बोलिज्म या अन्य ब्लड वेसल थ्रोम्बोसिस में क्लॉट से होने वाले नुकसान की रोकथाम में या उसे कम करने में मदद कर सकता है। यह इस बात की संभावना को भी कम कर सकता है कि थक्के का कोई हिस्सा टूट जाएगा तथा शरीर के किसी अन्य भाग में चला जाएगा। इस दवा को प्रभावी बनाने के लिए आपको इसे नियमित रूप से लेना चाहिए और जीवन शैली में उपयुक्त बदलाव करने चाहिए। एसिट्रोम टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। एसिट्रोम के सामान्य साइड इफ़ेक्ट रक्तस्राव एसिट्रोम टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें? इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे साबुत निगल लें, इसे चबाएँ, कुचलें या तोड़ें नहीं। एसिट्रोम दो टैबलेट को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक तय समय पर लिया जाए। एसिट्रोम टैबलेट किस प्रकार काम करता है? एसिट्रोम दो टैबलेट ओरल एंटीकोएगुलांट होता है। यह हानिकारक खून के थक्के बनना को बनने से रोकने का कार्य करता है। हालाँकि यह मौजूदा खून के थक्के बनना को खत्म नहीं करता है, बल्कि यह उन्हें बढ़ने और गंभीर समस्याएँ उत्पन्न करने से रोकता है। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।